गुड इवनिंग बच्चों। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि स्टोन्स कैसे फॉर्म होते हैं। अगर मैं स्टोन्स को देखूँ ब्रॉडली तो ये rocks की बात करते हैं हम लोग। तो rocks के फॉर्मेशन के बारे में बात किए थे और इसके classification के बारे में भी बात कर चुके हैं। तो हमने ये देखा था कि इसके classification के कई सारे तरीके थे, कई सारे बेसिस थे, आधार जिसको हम लोग बोलते हैं। तो पहला आधार आप लोगों ने अब तक जो पढ़ा था वो जियोलॉजिकल हमने पढ़ा हुआ है। जियोलॉजिकल हिंदी वालों के लिए अगर मैं बताऊँ तो भूगर्भीय। दूसरा जो आधार है वो है फिजिकल, भौतिक के आधार पे। और तीसरा जो है वो है केमिकल, रासायनिक। ये तीन बेस हैं। क्या है ये? तीन बेस हैं, आधार हैं, जिसके बेस पे हम लोग क्या करते हैं, इस चट्टानों का classification करते हैं। तो इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। इसके अंदर आप लोगों ने देखा था कि इग्नियस नाम का एक रॉक था। दूसरा हम लोगों ने सेडिमेंट्री के बारे में पढ़ा हुआ था। और तीसरा हम लोगों ने पढ़ा हुआ था मेटामॉर्फिक रॉक, मेटामॉर्फिक। ये तीन rocks के बारे में हम लोगों ने ब्रॉड स्टडी की थी और इसके बारे में एग्जाम्पल्स भी पढ़े थे हम लोगों ने। ठीक है, तो I think वो टॉपिक क्लियर होंगे। अगर जो नहीं है वो लास्ट के दो लेक्चर देख लें, उनको शायद क्लियर हो जाएगा। उसके बाद कोई डाउट होगा तो फिर डिस्कस करेंगे। तो आज हम इस लेक्चर में कंटिन्यू करने वाले हैं फिजिकल, भौतिक के आधार पर चट्टानों का वर्गीकरण, यानी कि classification of rocks on the basis of physical property, on the basis of physical basis. ठीक है, तो इसके अंदर अगर हम बात करें तो ये जनरली दो या तीन टाइप की पाई जाती हैं। तो हम देखते हैं फिजिकल एक तरीके से अपीयरेंस के आधार पे हो गया, एक तरीके से देखा जाए। अब देखने में क्या क्या चीजें दिखती हैं, परत दिख सकती है, यानी कि स्ट्रेटिफिकेशन दिख सकता है, यानी कि लेयर्स दिख सकती हैं। तो हम सबसे पहले देखते हैं इसमें परतदार, परतदार या स्तरित, क्योंकि लेयर है, स्तरित।
चट्टाने, जिसको अगर आप बात करें तो stratified rocks, stratified rocks, stratified rocks. तो और सेकंड जो टाइप है मेनली वो वो क्या होगा हमारा स्तरहीन, यानी कि उसमें लेयर्स नहीं होंगी, परत नहीं होगी, तो उसको हम बोल सकते हैं, इसको स्तरित बोलते हैं, तो सेकंड वाले को क्या बोलेंगे, स्तर, स्तरहीन बोल सकते हैं, स्तरहीन, ठीक है, या अस्तरित, और आप इसको बोलें तो अनस्ट्रेटिफाइड rocks. अब बेसिकली इसमें क्या डिफरेंस होता है, कैसे होता है, इसमें अगर देखते हैं, हम लोग स्टडी करेंगे। तो <clears throat> तीसरा एक टाइप होता है, स्पेशल टाइप का है, फोलिएटेड चट्टान बोलते हैं जिनको हम लोग, जो कि ये सिलेबस में नहीं है, लेकिन कैटेगराइजेशन वो फिजिकल के ही अंदर होता है। मैं इसके बारे में थोड़ा सा एग्जांपल ब्रीफ करूँगा जब हम लोग वो डिटेल में जाएँगे। तो हम डिटेल में जाएँगे सबसे पहले परतदार के लिए, यानी कि पहला जो है हमारे पास स्ट्रेटिफाइड के लिए। नाम से ही पता चल रहा है कि स्ट्रेटिफाइड जो चट्टानें होती हैं उसमें लेयर्स होती हैं, लेयर की प्रेजेंस होती है, लेयर की प्रेजेंस होती है। अब आप देखे होंगे कि लेयर की प्रेजेंस क्या है। हमने जियोलॉजिकल में सेडिमेंट्री का जो टाइप पढ़ा था उसमें क्या होता था कि सबसे पहले डिपोजिशन होता था, कोई एक लेयर आती थी, कई सालों के बाद वो जम जाती थी, जमने के बाद ये हार्ड हो जाती थी, दूसरी लेयर इसके ऊपर धीरे धीरे आके जमने लगती थी। अब वो ये अलग अलग मटेरियल हो सकते हैं। तो ठीक तीसरी लेयर इस तरीके से अरबों सालों के बाद ये एक, एक कॉम्पैक्ट सॉलिड मास बना लेता है और जिसको हम लोग रॉक बोलते थे। ठीक, यानी कि कुल मिला के देखा जाए तो जो सेडिमेंट्री रॉक है हमारे पास वो इस उसके सारे जो एग्जाम्पल्स हैं वो किसमें आ जाएँगे, स्ट्रेटिफाइड में आ जाएँगे, क्योंकि वो लेयर बाय लेयर बना होगा। तो जब लेयर बाय लेयर बनता है तो ऐसे टाइप को हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रेटिफाइड स्ट्रेटिफाइड <clears throat> चट्टान बोलते हैं हम लोग, यानी कि परतदार चट्टान बोलते हैं। तो इसका एग्जाम्पल हम लोगों ने पढ़ा हुआ था कि लाइमस्टोन, लाइमस्टोन हो गया और सैंडस्टोन हो गया और डोलमाइट हो गया। तो आपको लग रहा होगा, आइडिया हो गया होगा कि सेडिमेंट्री रॉक जो हैं वो एक परफेक्ट एग्जाम्पल होते हैं स्ट्रेटिफाइड या लेयर्ड rocks के।
नेक्स्ट हम देखते हैं कि स्तरहीन, यानी कि कुल मिला के एब्सेंस ऑफ लेयर। अब जो भी है वो उसमें कोई लेयर आपको नहीं देखने को मिलेगी इन पत्थरों में, या क-, पता चला कि कोई एक लेयर यहाँ पे भी प्रेजेंट है, उधर भी प्रेजेंट है, यानी कि कुल मिला के देखा जाए तो कहीं भी आपको एक अलग से परत नजर नहीं आएगी। ऐसे चट्टानों को हम लोग क्या बोलते हैं, अ-, अ-, अनस्ट्रेटिफाइड Rocks बोलते हैं। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की मैं बात करूँ तो इग्नियस रॉक के सारे। अब इग्नियस रॉक में कौन कौन से आते हैं, ग्रेनाइट आते हैं, ग्रेनाइट आता है, उसके अलावा गैब्रो आता है, गैब्रो के अलावा <clears throat> basalt and trap, basalt and trap. ये जो चट्टाने हैं एक्चुअली में ये किसके एग्जाम्पल हो गए, अनस्ट्रेटिफाइड के। तो आपको पता चल रहा होगा कि भू-, भूगर्भीय चट्टानों के जो एग्जाम्पल्स हैं वो फिजिकल में भी आएँगे। सिमिलरली जब हम केमिकल के बारे में बात करेंगे तो उसके अंदर भी यही वाले चट्टान एग्जाम, क्योंकि चट्टान तो नेचर में वही मिलेगा ना। अब वो डिपेंड करेगा कि उसके अंदर कौन सी चीजें कितनी है, लेयर के रूप में मौजूद है या नहीं है, तो उस हिसाब से ये इनके आधार, इनके बेस भी चेंज होते चले जाएँगे। एक तीसरा मैंने यूज किया था वर्ड फोलिएटेड चट्टान Rocks. अब फोलिएटेड ये एक स्पेशल टाइप का फिजिकल चट्टान है। इसके अंदर आपसे मेनली आपको ये क्या याद रखना है, इसके एग्जाम्पल्स याद रखना है, जैसे कि जेम, नीज, <clears throat> सिस्ट, इसके एग्जाम्पल आप याद रखेंगे, सिस्ट, नीज, फ्लाइट। तो ये, अ, कंपटीशन पर्पस से याद रखिएगा कि फोलिएटेड Rocks जो हैं ये इन, अब एग्जाम्पल दे देता है कि, अ, फोलिएटेड Rocks का एग्जाम्पल है तो फिलाइट दे देगा, सैंडस्टोन दे देगा आपको, साथ में ट्रैप एंड बेसाल्ट भी दे देगा, तो आपको कंफ्यूज हो जाएँगे कि कैसे, और जब आपने पढ़ा होगा तभी आप इसके बारे में बता सकते हैं। तो ये एक स्पेशल टाइप का फिजिकल, अ, रॉक है, फोलिएटेड रॉक, जिसके अंदर के आपको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं। तो नेक्स्ट classification हम लोग देखते हैं, जो तीसरा टाइप था हम लोगों ने उस समय लिखा था केमिकल classification. केमिकल classification की अगर मैं बात करूँ तो ये अपने आप में ही थ्री कैटेगरी है। एक जो है उसका नाम है हमारे पास सिलिसियस, सिलिकामय चट्टान, सिलिकामय, और इसको लिखेंगे सिलिसियस। एक चट्टान है हमारे पास चूनेदार, यानी कि चूने की मात्रा अधिक होगी तो कलकारियस। और तीसरा जो है हमारे पास वो है मृत्तिकामय चट्टाने, मृत्तिकामय चट्टाने। इसके एग्जाम्पल है, आ, इसको बोलते हैं आर्जिलियस।
आर्जिलेसियस, आर्जिलेसियस यानी कि मृत्तिकामय चट्टानें। तो जैसे कि नाम से पता चल रहा है, सिलिकामय, चूनेदार, मृत्तिकामय। सिलिकामय में सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी, ऐसी चट्टानें जिसमें कंप-, जिनके कंपोजिशन में सिलिका ज्यादा प्रेजेंट होगा। ऐसी चूनेदार मतलब कि लाइम की मात्रा ज्यादा होनी चाहिए। मृत्तिका मतलब, मतलब कि एक तरीके से एल्यूमिना और मिट्टी की प्रेजेंस ज्यादा होनी चाहिए। तो अब हम बात करते हैं कि इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से चट्टानें जो हैं हमें पता है जो इसके अंदर आते हैं। तो सबसे पहला है सिलिका में। जिन चट्टानों में सिलिका की या सिलिका जैसे पदार्थ की मात्रा अधिक होती है तो ऐसी चट्टानों को हम लोग सिलिका में चट्टानें या सिलेसियस वो कहते हैं, rocks कहते हैं। यानी कि बात करें तो प्रेजेंस ऑफ सिलिका और सिलिका टाइप मटेरियल, मटेरियल्स, तो ऐसे चट्टानों को हम लोग बोलेंगे सिलेसियस rocks. और देखा जाए तो इसके एग्जाम्पल्स होते हैं हमारे पास ग्रेनाइट, क्वार्टाजाइट, सैंडस्टोन, नीज। तो आप लिख लेंगे ग्रेनाइट, सैंडस्टोन एंड क्वार्टाजाइट। इन सब में सिलिका की मात्रा अधिक होगी या देखा जाए तो आपको बालू यानी कि सैंड की मात्रा ज्यादा होगी। अब सिलिका जितना ज्यादा होता है, ये जैसे जैसे समय गुजरता रहता है सॉलिडिफाई होते रहते हैं, आपस में फ्यूज होके इसके, अ, अ, एलिमेंट्स, तो एक बहुत ही हार्ड सब्सटेंस बना लेता है जो कि रॉक ही कहलाएगा। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि जिसमें सिलिका की मात्रा ज्यादा होती है तो वो रॉक अपने आप में बहुत ही हार्ड हो जाएगा। जब वो हार्ड हो जाएगा तो मजबूत भी होगा और टिकाऊ भी होगा। तो जो सिलिसियस rocks हैं वो एक्चुअल में लाइफ उनकी ज्यादा है, ड्यूरेबल है, हार्ड है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट की, चूनेदार कैलकारियस rocks की। तो अब इसमें क्या है कि कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अधिक होनी चाहिए, यानी कि मेन एलिमेंट कौन सा हुआ, कैल्शियम कार्बोनेट। ऐसे चट्टान जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा ज्यादा है, सिलिका हो सकता है कि एक ऐसा चट्टान है जिसके अंदर सिलिका भी हो, कैल्शियम कार्बोनेट भी हो और एल्यूमिना टाइप भी हो, कई सारे मटेरियल होंगे क्योंकि ये तो एक नेचुरल, अ, सब्सटेंस है रॉक। अब नेचुरल सब्सटेंस है तो इसके अंदर बहुत सारे मटेरियल होंगे या मिनरल्स होंगे। तो अब रॉक को classification उस आधार पर करते हैं कि क्या कौन से इस हैं तो सारे, लेकिन कौन सा एलिमेंट या कौन सा मटेरियल जो है, केमिकल जो है, वो ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट है तो उसी के आधार पर उस रॉक का नाम वर्गी नामकरण कर दिया जाएगा कि वो कैलकारियस में होगा या सिलिसियस में होगा या आर्जिलियस में होगा। तो इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अधिक होती है। तो चूना आपको पता है कि कमज़ोर होता है, इस पे अटैक बहुत जल्दी हो जाता है। यानी कि नेचर से जो भी चीज़ें इसको वाटर हो गया या नेचर से कुछ एसिडिक कंपाउंड्स हो गए हैं जो चूने के साथ रिएक्शन करके एकदम तो एक तरीके से देखा जाए तो ये हार्ड नहीं होगा, ये एक सॉफ्ट टाइप का मटेरियल हो जाएगा। और तो कैलकारियस चूना, जब चूने की मात्रा होगी तो वाटर रेसिस्टेंट भी नहीं होगा। वाटर रेसिस्टेंट भी बहुत कम होता है। एज कंपेयर टू सिलिका की बात बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि एकदम कमजोरी होता है। वाटर रेसिस्टेंट किसी एच जैसे एसिड का अटैक हो गया तो बहुत जल्दी ये बेकार हो जाएगा। तो इस इस टाइप इस टाइप के रॉक के जो टाइप है वो है लाइमस्टोन और मार्बल। आप जानते हैं मार्बल पे अगर हल्का सा भी एसिड अटैक हो जाए तो मार्बल की सुंदरता चली जाती है। तो ये मार्बल हो गया, कमजोर होते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास आर्जिलियस, मृत्तिकामय चट्टाने, यानी कि मिट्टी की मात्रा। मिट्टी को अब हम लोग क्ले वर्ड यूज करेंगे कि क्ले की मात्रा ज्यादा होती है। तो अब इसके अंदर, क्ले के अंदर जो मेन कंपोनेंट होता है वो एल्यूमिना भी होता है। एल्यूमिना यानी कि ऐसे चट्टान जिसमें एल्यूमिना की मात्रा ज्यादा हो जाएगी तो उसको हम लोग आर्जिलेसियस Rocks कह सकते हैं या मृत्तिकामय चट्टान कह सकते हैं। और इसका जो एग्जाम्पल है लेटराइट स्लेट होता है और सिस्ट होता है। लेटराइट, सिस्ट, स्लेट, ये इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। तो अब मिट्टी है, एल्यूमिना की मात्रा ज्यादा है। अब एल्यूमिना की मात्रा ज्यादा होने से क्या होता है कि प्लास्टिक हो जाते हैं, यानी कि ये सुघट्य, यानी कि प्लास्टिसिटी बहुत ही ज्यादा होती, प्लास्टिसिटी ज्यादा हो जाती है। अब प्लास्टिसिटी ज्यादा होने के कारण इसमें लचीलापन रहेगा। जब लचीलापन होगा तो कठोर या हार्ड हम नहीं बोल सकते हैं। ऑल दो कंपेयर करें चूनेदार पत्थर से तो ये कठोर होगा, ठीक है। तो सौ को अगर आता है, जैसे कि झटके कभी कभी इन ऐसे इन, इन, इनसे बने हुए जो चट्टान या पत्थर होता है, अगर उनको हम बिल्डिंग में यूज करते हैं और शॉक आता है, शॉक मतलब कि झटके, भूकंप के झटके हुए चाहे कोई वाइब्रेशन आता है, तो इतनी आसानी से वो इसको बियर नहीं कर पाती हैं। तो एक तरीके से हल्का कमजोर होता है। तो सिलिका वाली जो चट्टान होती है सबसे बेस्ट है, जिनका हम बिल्डिंग के कई जगह प्रयोग करते हैं। तो ये हमारे पास अब तक तीनों टाइप के क्लासिफिकेशंस के बारे में डिटेल्ड स्टडी हो गई और इससे कंपटीशन में भी बहुत ज़्यादा ही आता है, कोई ना कोई क्वेश्चन इससे टकरा ही जाता है।
नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा कि एक बिल्डिंग को बनाते समय बिल्डिंग में जो पत्थरों का यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, उनके कौन-कौन से गुण होने चाहिए। तभी तो हम अब ये जो कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज होंगी, इन प्रॉपर्टीज के बेस पे हम लोग क्या करेंगे कि सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा पत्थर हमें यूज करना चाहिए बिल्डिंग के लिए। तो ये नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, इसको कवर करेंगे कि कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और उसका यूज कब कर, करना चाहिए। और कुछ क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे, कंपटीशन लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे कि कौन सा क्वेश्चन कब पूछा गया था। तो नेक्स्ट लेक्चर जल्दी हम लोग डालेंगे। फिर नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि जो ये स्टोन्स हैं, पत्थर हैं, मिलते तो चट्टानों से हैं। अब चट्टानों से पत्थरों को कैसे निकाला जाता है? तो पहले चट्टानों को कटाई की जाएगी या तोड़फोड़ किया जाएगा। तोड़फोड़ करने के बाद क्या होगा, पत्थर बनते हैं। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं और इस प्रक्रिया के कौन-कौन से चरण हैं और उन चरणों को कैसे-कैसे किया जाता है, इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you.